गुड मॉर्निंग क्लास एट आज हम करेंगे कॉशन नमबर फोर और उससे आगे कॉशन नमबर फोर है कॉस्ट अफ आर्टिकल इस रुपीज 15,500 और रुपीज 450 वर स्पेंट उन इट्स रिपेर्स if it is sold for a profit of 15% find the selling price of the article तो देखिए cost of article है 15,500 money spent on repairing है रुपीज 450 तो total CP देखो क्या होता है अगर cost और फिर कुश रिपेरिंग में cost लगता है तो दोनों मिला के total CP आ जाता 15,500 प्लस 450 तो यह जाएगा रुपीज इसको add करेंगे 15,950 ओके देखो add कर लेंगे नहीं समझा रहा तो 15,500 प्लस 450 0,591,5950 ओके अब profit percent हमारा 15% है तो आपको मालूम है SP का formula अगर आपने याद कि होंगे तो formula SP equals to CP into 100 plus profit percent upon 100 CP कितना है 15,950 multiplied by 100 plus 15 upon 100 तो इसको देखे 15,950 multiplied by 115 upon 100 इससे यह cancel हो गया चाहो तो इसको cancel कर लीजे या पहले multiply कर लीजे और उसके बाद उसको 10 से divide कर लीजे इन दोनों को multiply करेंगे तो आपके पास आएगा 183425 divided by 10 आंसर आजाएगा 18342.5 18342.50 रुपीज तो इतना इसका SP होगा ओके अब हम फिफ्ट कोस्चन करेंगे फिफ्ट कोस्चन है अब VCR and TV were bought for रुपीज 8000 each CP of VCR and TV is equals to यह सी अब अलग अलग इसको लिख लीजे CP of VCR रुपीज 8000 ओके फिर क्या है दा शॉप कीपर made a loss तो loss percent कितना है इस पे 4% तो चलो पहले इस पे find again or loss percent in the whole transaction तो पहले इस पे SP निकालो SP of VCR तो formula क्या है हमारा CP into 100 minus loss percent upon 100 जब मैंने formula लिखाय थे तो उसमें यह भी formula था तो देखिए CP हमारा 8000 100 minus loss 100 minus 4 upon 100 इससे 20 से 20 कैंसल होगे this is 80 into 96 0 86 48 48 48 9 72 plus 4 76 76 8 0 86 48 carry 4 8 9 72 76 rupees 7680 यह SP of VCR आ गया अब हमें TV का करना है देखो CP of TV is equals to rupees this is again 8000 profit percent 8 percent profit percent is equals to 8 percent now SP of TV it will be CP multiplied by 100 plus profit percent upon hundred तो CP हमारा 8000 multiplied by 100 plus 8 upon hundred two zero से two zero cancel तो हमारा हो गया 80 into 108 इसको solve करेंगे 88 जा 64 81 जा 8 rupees 8640 तो total SP निकाल लीजिए और total CP निकाल लीजिए फिर gain यह loss पता चल जाएगा तो total SP is equals to देखे पहला है rupees 7680 plus उसके बाद है rupees 8640 रुपीज 8,640 इनको एड़ कर लेंगे 0 8 4 12 6 6 12 1 13 8 7 15 16 16 3 20 16 तो के अब इसमें गेन और लास परसेंट और total CP देखिए रुपीज 8,000 प्लस रुपीज 8,000 ओके दोनों आर्टिकल का 8,000 है तो रुपीज 16,000 हो जाएगा therefore because CP है रुपीज 16,000 SP है रुपीज 16,000 320 तो गेन होगा तो गेन is equals to SP minus CP तो यह जाएगा 16,000 320 तो यह जाएगा 320 तो यह जाएगा 320 तो गेन परसेंट गेन अपों CP multiplied by 100% तो गेन 320 divided by 16,000 into 100 1, 2, 1, 2, 3, 3 तो यह 16,000 32 तो 2% गेन आगया तो इस तरीके से आप इस question को करेंगे आगे 6th question आप try कर सकते हैं बस CP SP का formula आपको याद हो जाएगे तो आप सारे questions कर सकते हैं Thank you